दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम इथिक्स वाला टॉपिक अपना कंक्लूड करेंगे। इसमें देखेंगे laws, rule, regulation and conscience as a source of ethical guidance. तो इसमें क्या बोला गया, एक तो conscience के बारे में बात किया गया, आपकी जो इनर वॉइस होती है उसके बारे में बोला गया। आपको इथिक्स के अंदर में किसी भी डिसीजन को राइट एंड रॉन्ग देखने में और अपने एक्शन को गाइड करने के लिए इन चीज़ों का क्या रोल होता है। तो पहले समझ लेते हैं इन चीज़ों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, उसके बाद इनका रोल वगैरह देखते हैं। तो सबसे पहले अगर law की बात करते हैं तो law क्या चीज़ होती है। law एक टेक्स्ट होगा, कुछ लिखा होगा जो कि पास किया जाएगा। law किसके द्वारा पास किया जाता है, कोई लेजिस्लेटिव असेंबली वगैरह, उनके द्वारा law पास किया जाता है। तो कोई भी अथॉरिटी होगी, लेजिस्लेटिव असेंबली हो सकती है, वो कहीं की भी हो सकती है, स्टेट की हो सकती है, सेंटर की, उनके द्वारा पास किया जाएगा। एक टेक्स्ट होगा, रिटर्न फॉर्म के अंदर आपका होगा, कुछ फ्रेजेज होंगे जिनको पास किया जाएगा लेजिस्लेचर के द्वारा, उसको बोलेंगे law. जैसे एग्जांपल लेते हैं यहाँ पे वाइल्ड लाइफ एक्ट 1972, इसके बारे में तो आपने सुना होगा। तो इस एक्ट को बनाया गया 1972 में, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट बनाया गया 1986 में। तो ये आते कुछ लॉज। अब यहाँ पे पूछा गया आपसे, पूछा गया ethical guidance के लिए क्या सोर्स है। इनके अंदर जो चीज़ें लिखी होंगी, अगर इनके अंदर में चीज़ें लिखी हुई हैं कि हमें वाटर को पॉल्यूट नहीं करना है, उसके बारे में कोई चीज़ें लिखी होंगी, एयर के बारे में कोई चीज़ें लिखी होंगी, तो वो आपके लिए एक सोर्स बन जाएगा ethical guidance का कि एक्चुअल में वो चीज़ें तो आपको नहीं करनी है। law के अंदर में आपको लिखा होगा अगर आपने कचरा नहीं फैलाना तो एक्चुअल में वो आपके लिए सोर्स बन जाता है। अब law हमने समझ लिया, law के अलावा हमें क्या समझने की आवश्यकता है, रूल्स क्या होते हैं, regulation क्या होती है। तो लॉज एक ब्रॉड फॉर्म के अंदर में चीज़ें लिखी होती हैं। लॉज जैसे मान लो पार्लियामेंट ने पास किया, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें होंगी, एक ब्रॉड फॉर्म में लिखी होंगी, लेकिन आपने law एक बार पास कर दिया, अब ऐसा नहीं है कि आपको कुछ नई चीज़ इसमें अगर चेंज करना है इसमें, या इसके अंदर इसने बड़ी बड़ी पावर दी होंगी आपको। जैसे law बोलेगा कि सेंटर के पास में पावर है, वो पेनल्टी लगा सकते हैं, वो law के द्वारा बोला गया। लेकिन इसी law को ब्रॉड फॉर्म के अंदर में इंप्लीमेंट करने के लिए इसमें छोटी छोटी बारीकियां डाली जाती हैं। तो जब हम बारीकियां डालते हैं किसी भी law के अंदर में तो उसको बोलते हैं रूल्स, उनके अंदर रूल्स। जैसे आपने सुना होगा प्लास्टिक रूल्स, तो rule वगैरह आपने बना दिए वो, लेकिन कोई वो कोई एक्ट नहीं है, वो किसी और जो एक्ट होगा उससे वो पावर ले रहा होगा। जैसे 1986 का एक्ट है, उससे वो पावर लेके उसको ब्रॉड वे में दिखा रहा होगा, क्योंकि 1986 का एक्ट आपने बनाया 1986 के अंदर में, उसको अमेंड करने के लिए बार बार पार्लियामेंट के पास जाना होगा। लेकिन आप अपनी नई रियलिटी को देखते हुए, गवर्नमेंट जो है उस टाइम की नई रियलिटीज़ को देखते हुए कैसे चेंज हो रहा है सिचुएशन, रूल्स के अंदर में चुपचाप आराम से बदलाव कर सकती है, उसको पार्लियामेंट वगैरह नहीं जाना पड़ेगा। सेम तरीके वाली चीज़ों को बोलते हैं रेगुलेशंस। regulation जो है मेनली आप यूज़ कर लेते हो जब रेगुलेटरीज बॉडी वगैरह होती हैं, आपने किसी चीज़ को रोकना है, जैसे आरबीआई वगैरह कितना कैश फ्लो होगा उसके अंदर regulation वगैरह लगाती है, सेबी वगैरह, तो उनको मेनली रेगुलेटर वाली फॉर्म में यूज़ कर लेते हैं। उसके अलावा rule and regulation same same kind की चीज़ें होती हैं, दोनों ही law को एक्सपेंड करने के लिए इनको बोलते हैं सब्सिडियरी लेगिस्लेशन। लेगिस्लेशन लेजिस्लेशन law हमारा बन गया जो पार्लियामेंट ने पास किया, उसको सब्सिडियरी, उसके अंदर में चीज़ें लिखी होंगी, उसमें पांच चीज़ें होंगी, लेकिन उसको ब्रॉड वे में इंप्लीमेंट करने के लिए rule and regulation का सहारा लिया जाता है। रूल्स के साथ में regulation का आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। रूल्स जो हैं, जब ऐसे rule, regulation क्या हुई, regulation हुई ऐसे रूल्स जो कि किसी अथॉरिटी के द्वारा पास किए जाएंगे उसको बोलेंगे regulation. और रूल्स वगैरह आपके स्कूल में rule हैं और कोई rule बना दिया आपकी सोसाइटी वगैरह में, उनको आप regulation नहीं बोलोगे, वो इनफॉर्मल तरीके से आपके बनाए गए हैं, वो अलग तरीके से वर्क कर रहे हैं। लेकिन जब कोई पर्टिकुलर अथॉरिटी, जैसे एग्जीक्यूटिव, हमारा, हमारे एग्जीक्यूटिव के द्वारा अगर रूल्स कुछ बनाए गए तो वो regulation वाली पावर, वो आपके बिहेवियर को रेगुलेट करने वाले होंगे। तो I hope तीनों के अंदर डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। law ब्रॉड फॉर्म में लेजिस्लेचर के द्वारा बनाया जाएगा, उनको और ज़्यादा एक्सपेंड करने के लिए, उनके बारे में डिटेल में चीज़ों को लिखने के लिए रूल्स एंड regulation बनाए जाते हैं। rule जो हैं थोड़े इनफॉर्मल भी होते हैं, जैसे हमारे स्कूल में बना दिया या कोई और आपने छोटा मोटा rule बना दिया, आसपास बच्चे बना देते हैं आपस में rule, स्पोर्ट्स में आपने रूल्स वगैरह बना दिए, लेकिन ऐसा rule जो फॉर्मली किसी अथॉरिटी ने एस्टेब्लिश किया होगा उसको regulation बोला जा सकता है। हालांकि इनमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं किया जाता प्रेजेंट टाइम में कि rule regulation, पर ये आपको बेसिक डिफरेंस पता होना चाहिए कि इनके बीच में क्या डिफरेंस है। यूपीएससी में वैसे मैं नहीं समझता कि इनके बीच में डिफरेंस पूछने वाले हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे लिखा हुआ है सब कुछ, वो आपको समझ आ जाएगा। क्वेश्चन आ सकता है हमें, मतलब इनका रोल क्या होता है, तो रोल आपको समझ आ ही गया होगा। कोई भी law वगैरह आप पकड़ लो, रिसेंट वाला law बना लो, ethical guidance के लिए आप ट्रिपल तलाक वाला law देख लो, इथिकल आपको कैसे गाइड करेगा वो, जिस बात को आप इथिकल मानते, पहले इथिकल मानते थे उसको अनएथिकल इसके द्वारा करार दिया गया, तो वहाँ पे आया law. अब law जो है एक ब्रॉड वे में चीज़ें देता है, आप हर चीज़ के लिए law नहीं बना सकते, हर चीज़ के लिए law नहीं बना सकते, इसीलिए law को एक्सपेंड करने के लिए rule and regulation लेके आते हो। लेकिन अब हर चीज़ के लिए rule and regulation नहीं हो सकती आपके लिए। आपको अपनी फैमिली में लोगों को कैसे ट्रीट करना है, आपको जानवरों को कैसे ट्रीट करना है। अब जानवरों के लिए law वगैरह हो सकता है बनाया हो, लेकिन हर टाइम आपके पीछे में डंडा लेके कोई नहीं दौड़ सकता। आपकी अपनी लाइफ होती है, अगर आपको कोई नहीं देख रहा तो आप कचरा फेंक सकते हो सड़क के ऊपर, हालांकि उसके लिए law हो सकता है। वैसी सिचुएशन को टैकल करने के लिए क्या चीज़ होती है, conscience, ह्यूमन की इनर वॉइस होती है उन सिचुएशन को टैकल करने के लिए। तो समझते हैं law क्या होता है, कोई फ्रेज जिसको लेजिस्लेचर के द्वारा बनाया गया, सोसाइटी का जो है, सोसाइटी के जो बिलीफ सिस्टम होता है उसके अनुसार बना दिया जाता है लॉज वगैरह, जैसे एंटी रेप के खिलाफ में law बनाए, डॉरी के खिलाफ में law बनाए, और उनको बना दिया जाता है। और law जो होते हैं सबको फॉलो करने पड़ते हैं, चाहे कोई भी पर्सन हो, कंपनी हो, चाहे कुछ भी हो। रूल्स वगैरह इनफॉर्मल हो सकते हैं, अगर कंपनी ने बनाए तो कंपनी वाले ही फॉलो करेंगे, लेकिन ये सबको फॉलो करते हैं, करने पड़ते हैं। अगर इनको फॉलो नहीं करें तो आपको जुडिशरी सिस्टम के थ्रू आपको एनफोर्सेबल होते हैं, ये कोर्ट के अंदर आपको लेके जा सकते हैं। अगर आप ब्रेक करोगे law तो पनिशेबल होगा आपके लिए law को ब्रेक करना। रूल्स की बात करते हैं तो रूल्स कोई फर्म के द्वारा बना सकते हैं, कोई इंडिविजुअल आपने आप आपस में rule बना दिए, स्टूडेंट ने बना दिए, कोई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी, गवर्नमेंट वगैरह उनके द्वारा बनाए जा सकते हैं। जुडिशरी जब अगर कोई रूलिंग देगी, जुडिशरी ने रूलिंग दी, जैसे ट्रिपल तलाक के ऊपर अभी तक अगर बिल नहीं आया था तो जुडिशरी की जो रूलिंग थी वो एक्ट कर रही थी, वो एज अ rule की तरह एक्ट कर रही थी, उसको आप law नहीं बोल सकते। जुडिशरी ने जो बोला, जुडिशरी ने बोला हम आज से इनवैलिड करार देते हैं ट्रिपल तलाक को। तो उन्होंने जो बोला वो law नहीं था, वो सिर्फ रूलिंग थी, तो वो सिर्फ रूल्स बने उनके इनफॉर्मल तरीके से। तो वही डिफरेंस आता है लॉज और rule के अंदर में, इनको काफ़ी सारे लोगों के द्वारा बनाया जा सकता है। और इसके अंदर में अगर आप इनको तोड़ोगे तो पनिशमेंट हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। जैसे प्लास्टिक के लिए जो law बने हैं 2016 के अंदर में प्लास्टिक पॉल्यूशन के ऊपर, उनको तोड़ोगे आपको सजा होगी, उसमें आपको पैसे देने पड़ेंगे। मान लो आपकी कंपनी ने बनाई या आपस में आप लोगों ने कुछ बना दिए, अपने में rule वगैरह बना दिए किसी भी टाइप के, तो आप उसमें आवश्यक नहीं है कि उनको आप आ, कोई rule वगैरह पनिशमेंट मिलेगी। लॉस के लिए पनिशमेंट मिलेगी ही मिलेगी। ये फ्लेक्सिबल हो सकते हैं ज़्यादा, जैसे आपने rule बनाया कि जितने भी हमारे हॉस्टल के अंदर पर्सन होंगे छः बजे उठेंगे सुबह, तो वो फ्लेक्सिबल हो सकता है, आप सात कर सकते हो अपनी मर्जी से, ना भी उठें तो लेस कंसिक्वेंसेज हो सकते हैं। और rule बनाए जाते हैं ताकि लोग आपस में रहना अच्छे से सीखें। जैसे सोसाइटी में अगर आप रह रहे हो तो rule वगैरह बना दिया जाएगा कि सोसाइटी के जो पर्सन होते हैं आठ बजे से बाद में कोई बाहर नहीं जा सकता, या इस टाइप के rule बना देंगे ताकि अपने आपस में अपने बिहेवियर को रेगुलेट कर सकें। अब उसमें आप ये नहीं बोल सकते सोसाइटी में कि आप पार्लियामेंट से law बनाओगे, वो तो आप rule खुद बनाने पड़ेंगे। और लेस फॉर्मल होते हैं वो law के कंपेरिजन में। तीसरी आते हैं Regulation. Regulation जर्नल नॉर्म होते हैं, या आप बोल सकते हो जो भी rule, ऐसा rule जिसकी फोर्स, जिसके पीछे में फोर्स होती है law की। अब ये वाले जो rule बनाए यहाँ पे सोसाइटी ने rule बना दिए, इनके पीछे कोई फोर्स नहीं है law की। लेकिन अगर rule बनाए जाते हैं जिनके पीछे बैकिंग है लेजिस्लेचर की, सेंटर की, स्टेट की, उनको बोलेंगे हम regulation. इनको कई बार हमारे जर्नल सेंस में rule regulation सेम भी इनको बोल दिया जाता है, तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। Rule, regulation, बाई लॉज उनको आप मान सकते हो। जैसे regulation, रूल्स, कोड वगैरह, इन सबको सब्सिडियरी लेजिस्लेशन बोलते हैं। एक law को और ज़्यादा एक्सपेंड करने के लिए बनाते हैं इनको। तो उसके बाद में अगर बात करते हैं, ये इनके पीछे बैकिंग होगी law की, मीन्स किसी अथॉरिटी ने इनको पास किया होगा, उनको बोलेंगे regulation. और ये आपको कुछ बिहेवियर आपका मतलब बताने की कोशिश करेंगे regulation. जैसे मान लो कोई कंपनी वगैरह है उसको रेगुलेट करने के लिए कब कौन सी चीज़ों को किया जा सकता है, कितने ऑडिटर वगैरह होंगे, तो रेगुलेट करने के लिए रेगुलेशंस बनाई जा सकती हैं। अब ये तो आई चीज़ें rule एंड law के बीच में मैंने आपको डिफरेंस बता दिया। Law ज़्यादा पावरफुल होते हैं rule के कंपैरिजन में, और law को पास किया जाना चाहिए, एक प्रोसेस होती है उसके थ्रू में rule आप कोई भी पर्सन बना सकता है। सिमिलरिटी की बात करते हैं तो दोनों सेम तरीके की चीज़ों के लिए बनाते हैं, सोसाइटी में बैलेंस क्रिएट करने के लिए। दोनों क्रिएट कर गारंटी देते हैं, मोस्टली गारंटी देते हैं, सबको समान तरीके से ट्रीट करेंगे। और ये इंडिविजुअल को फॉलो करने पड़ते हैं, ये भी गाइडलाइंस, और इनको अगर आप ब्रेक करोगे तो आपको कुछ ना कुछ कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। अब थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं law में, थोड़े कम होंगे रूल्स के केस में। और दोनों को बनाने का पर्पस सेम है, एफिशिएंट वर्किंग ऑफ सोसाइटी, दोनों को इसीलिए बनाया जाता है। और अब बात करते हैं conscience की। conscience क्या होता है? इनर वॉइस जो आपके अंदर होती है, जो राइट एंड रॉन्ग आप डिसाइड करते हो। जैसे सिचुएशन में आपको लगता है, किसी को लगता है अगर मीट खाना गलत है, नहीं है, कि किसी को किल करना गलत है, नहीं है, कुछ भी है, ट्रैफिक rule तोड़ना अच्छा है, गलत है, या कोई आपके पास में सिचुएशन आ जाती है जिसके लिए आप प्रिपेयर नहीं हो, वैसी सिचुएशन के अंदर भी आपको इनडायरेक्टली वे के अंदर में आपके बिलीफ सिस्टम के अनुसार पता होगा कि आपको ये चीज़ करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो उसको बोलते हैं conscience. किसी भी इंडिविजुअल की उसको बोलेंगे इनर वॉइस। अब कुछ जो फिलोसफर है उनके द्वारा बोला जाता है कि इनर वॉइस एक आत्मा की वॉइस है जो कि ह्यूमन के अंदर में नेचुरल भगवान की वॉइस होती है। कुछ के द्वारा बोला जाता है कि हम over the period of time knowledge के साथ में ग्रहण करते हैं, सीखते हैं आसपास की चीज़ों के लिए। जैसे आपकी इनर वॉइस, अगर आप मान लो हिंदू हो तो आपकी इनर वॉइस अलग हो सकती है, मैं अगर मुस्लिम हूँ तो मेरी इनर वॉइस कुछ सिचुएशन में अलग हो सकती है, क्योंकि हम दोनों के बिलीफ सिस्टम अलग अलग होंगे। वैसे ही मैं मान लो काफ़ी लिबरल एरिया के अंदर पैदा हुआ, या आप ऑर्थोडॉक्स एरिया में, तो आपका इनर वॉइस अलग अलग हो सकता है। तो इसके लिए बोला जाता है कि ये जो होते हैं आपको राइट एंड रॉन्ग गाइड करने में हेल्प करते हैं, और ये असेंशियल नॉलेज असेंशियल होती है इनके लिए। नॉलेज कहाँ से लेते हो आप? अपने मदर फादर बच्चे आसपास दोस्तों से, स्कूल से, इन रिलीजन से सब ग्रहण करते हो, उससे एक अच्छी कॉन्साइंस बनती है। जिन इंडिविजुअल के पास में ये सब चीज़ें नहीं होती उनकी कॉन्साइंस जो है वो हमारी डिसेबल होती है। इसीलिए अगर इंडिविजुअल को अच्छे से नॉलेज नहीं दी जाए तो उसकी कॉन्साइंस जो है उसमें प्रॉब्लम होगी और फ्यूचर के अंदर में उसके पास में हेल्दी कॉन्साइंस ना होने के कारण वो क्राइम वगैरह के अंदर में इंडल्ज हो सकता है। क्राइम के अंदर में मान लो एक पर्सन, ये एक पर्सन है, क्राइम के अंदर इंडल्ज होने के लिए दो चीज़ें, एक तो law आपको इम्पोज कर रहा है तो आप क्राइम नहीं करना चाहते, दूसरा पर्सन की इनर कंसाइंस ही ऐसा बोल रही है कि क्राइम करना गलत है, तो आप दो तरीके से रुक सकते हो, law वगैरह पास करके, दूसरा कॉन्साइंस से। कॉन्साइंस वाला जो होगा वो ज़्यादा आपका मान सकते हो लॉन्ग टर्म में, क्योंकि इंडिया में बहुत सारी चीज़ों के ऊपर law बने हुए हैं, डॉरी के ऊपर law बने हुए हैं, फिर भी वो सब चीज़ें होती हैं because conscience के हमने चेंज करने की कोशिश नहीं की, हम लॉज के थ्रू चेंज करने की कोशिश करते हैं। अगर क्वेश्चन आता है तो जर्नल सा क्वेश्चन होगा, आप अंडरस्टैंड करके लिख पाओगे इसको। कॉन्साइंस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, law ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब law में भी आप ऐसा नहीं बोल सकते कि law उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कॉन्साइंस ही इंपॉर्टेंट। कॉन्साइंस की आप गारंटी ले सकते हैं किसी पर्सन की। अब पर्सन की कौन गारंटी लेगा? आप कैसे किसी थर्ड पर्सन की गारंटी ले लोगे कि वो पर्सन काफ़ी अच्छा होगा, वो कुछ क्रिमिनल एक्ट नहीं करेगा या चोरी वगैरह करप्शन वगैरह नहीं करेगा। तो लॉज वगैरह बनाना काफ़ी आवश्यक होता है क्योंकि आप सब लोगों को रेगुलेट नहीं कर सकते। फिर भी हमें law बनाना चाहिए as a broad policy framework, और हमें डेवलप करने की कोशिश करनी चाहिए कॉन्साइंस लोगों के अंदर में एजुकेशन के थ्रू, क्योंकि हमें पता है कॉन्साइंस जो है उसको बनाने में नॉलेज का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। और कॉन्साइंस का रोल इसकी, इसके बारे में कुछ फिलोसफर के द्वारा कुछ चीज़ें बोली गई हैं, जैसे अकॉर्डिंग टू फ्रोम, ये फ्रोम स्पेलिंग ठीक है, ऐसा ही नाम है इस पर्सन का, F R O M M, इन्होंने बोला कि it is a reaction to our self to our self, the voice of true self that guide us to achieve full potential. तो इनके द्वारा कॉन्साइंस को क्या बोला गया? कॉन्साइंस एक वॉइस है, इनर वॉइस है, जो कि हम जब सोचेंगे किसी चीज़ को करने के लिए हमारा माइंड कुछ और बोल सकता है, ये इनर वॉइस होगी जो कि हमसे बातें करेगी। ऐसा रिएक्शन जो हम खुद को देंगे अपनी ही बात के लिए और जो हमें अपना फुल पोटेंशियल अचीव करने के लिए राइट एंड रॉन्ग डिसाइड करने में हेल्प करेगा। दूसरी हमारा फिलोसफर आता है इमैनुअल कांत, जिसके बारे में आपने देखा होगा, जो बोलता है ड्यूटी आपके पास में सर्वप्रथम है। तो इसने बोला कि कॉन्साइंस जो है किसी भी इंडिविजुअल के लिए काफ़ी क्रिटिकल होती है। आइडिया इसका जो कॉन्साइंस होती है काफ़ी क्रिटिकल होती है, rather a court of law. मतलब ये किस तरीके से वर्क करता है, एक इंडिविजुअल का माइंड, उसके अंदर में जो कॉन्साइंस होती है वो एक तरीके से एक कोर्ट की तरह वर्क करती है। जैसे प्रोसिक्यूटर होता है उसके अंदर में वकील वगैरह जो कि बताता है कौन सी चीज़ को करना चाहिए नहीं करना चाहिए, केस वगैरह सुनता है, वैसे ही कॉन्साइंस होती है आपके दिमाग में। आपकी डिज़ायर वगैरह कुछ भी बोल सकते हैं आपको करने के लिए, लेकिन ये जो कॉन्साइंस होती है आपको रोक सकती है आपके डिज़ायर को फुलफिल करने के लिए, जो इलेजिटिमेट डिज़ायर होंगे उनको रोक सकती है ये आपको फुलफिल करने के लिए। तो ये इनके द्वारा बोला गया। और इनर पीस को मेंटेन करने के लिए, जैसे मान लो अगर आपने इस प्रोसिक्यूटर की आवाज़ को नहीं सुना तो ये जो है आपका इनर पीस मेंटेन होने नहीं देगा। जैसे मान लो इसके द्वारा बोला गया कि आपको काम तरीके से रहना है, ज़्यादा खर्चा वगैरह नहीं करना है, लेकिन आपका खर्चा काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ और उसके बाद में आपको काफ़ी ज़्यादा पैसों की आवश्यकता है, आप चोरी के लिए आगे बढ़ते हो, तो ये प्रोसिक्यूटर आपको बोलेगा इमैनुअल कांत के अनुसार कि आपको ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। अगर आपने इसको नज़रअंदाज किया तो इससे डिस्टर्बेंस होगी, आपकी इंटरनल मेंटल डिस्टर्बेंस होगी और एक तरीके से रेस्टलेसनेस हो जाएगी पूरे माइंड के अंदर में, इनर पीस खत्म हो जाएगा। जितना ज़्यादा बार बार आप इसको इग्नोर करते जाओगे उतना ज़्यादा ये लेस पावरफुल बनता जाएगा। जितना ज़्यादा इसको आप यूज़ करना शुरू कर दोगे, इसकी वॉइस को सुनना शुरू कर दोगे, उतना ज़्यादा ये पावरफुल बनता जाएगा। तो ये हमारे इमैनुअल कांत के द्वारा बोला गया। अब साइकोलॉजिकल स्टडीज़ के द्वारा हमें बोला जाता है कि कॉन्साइंस जो है मॉरल डिसीजन वगैरह बनाने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो कॉन्साइंस को हमें फ्रेमवर्क याद रखना है, नॉलेज से बनेगी कॉन्साइंस, नॉलेज को डेवलप करने के लिए कॉन्साइंस, कॉन्साइंस को डेवलप करने के लिए नॉलेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये इनर वॉइस है और इसके ऊपर कुछ बोलते हैं कि ये भगवान की अपनी मतलब एक तरीके से ह्यूमन में इनहेरेंट क्वालिटी होती है, कुछ बोलते हैं कि नॉलेज के अनुसार होती है। और इस साइकोलॉजिकल स्टडीज़ के द्वारा बोला जाता है कि मॉरल डिसीजन अगर आपने लेने हो तो उसके लिए मेन फोर्स ये वाली होती है। अगर आपको रिलीजन वगैरह सिखाता है किसी सिचुएशन में कि आपको आ, मीट वगैरह नहीं खाना है तो आप उन सिचुएशन में वैसे बिहेव कर सकते हो। तो कॉन्साइंस जो होता है किसी भी इंडिविजुअल की सेंट्रल आइडेंटिटी होती है, वो क्या वो चीज़ें राइट समझता है रॉन्ग समझता है, अगर वो कोलैप्स हो जाए तो उसका पूरा मेंटल सिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा और वो पर्सन डिप्रेशन वगैरह के अंदर में जा सकता है। फिर बात करते हैं कॉन्साइंस जो है वो इथिकल सोर्स की तरह एक्ट करता है ब्यूरोक्रेट के लिए, पॉलिटिशियन के लिए, सिटीजन के लिए, डेमोक्रेटिक सिस्टम में लॉज वगैरह हर जगह होते हैं, लेकिन ये कैसे गाइड करता है। कॉन्साइंस जो है इंट्रिंसिक एक कैपेसिटी होती है, इनर वॉइस होती है, आपको पता होता है एक्चुअल के अंदर में कि आपको क्या करना है। एक पब्लिक सर्वेंट को काफ़ी सारे लोगों के साथ में डील करना पड़ता है, कुछ प्लेसेस के ऊपर लॉज वगैरह बने होते हैं, कुछ के ऊपर काफ़ी डिस्क्रिशन होती है। जहाँ पर डिस्क्रिशन होती है वहाँ पर वो पर्सन अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू का यूज़ करके डिसीजन वगैरह ले सकता है। उसके अलावा इंडिविजुअल लेवल के ऊपर पर्सन को डिसीजन लेने के लिए काफ़ी हेल्प करता है ये। ये नॉर्मल से पॉइंट है, ये तो मतलब आप समझ ही सकते हो इंडिविजुअल को कैसे हेल्प करेगा। पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर में भी करप्शन वगैरह काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर पर्सन के पास में कॉन्साइंस है, एक हेल्दी कॉन्साइंस है, तो वो लेस करप्ट करेगा, नेपोटिज्म नहीं करेगा, प्रॉफिट सीकिंग बिहेवियर नहीं होगा उसका। तो अगर पॉलिटिशियन के अंदर कॉन्साइंस हो जो कि काफ़ी कम होती है, तो उससे ये सब फ़ायदे हो सकते हैं पर्सन के। उसके लिए आपको law बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि लोकपाल पॉलिटिशियन को बोलेगा, वो खुद देख लेंगे उन चीज़ों को। ब्यूरोक्रेटिक लेवल के ऊपर भी आपको देखना पड़ेगा कि आपने जो सीनियर हैं, जैसे मान लो हमारा अभी रिसेंट के अंदर में जो रेप वाला केस चल रहा है यूपी के अंदर में, जहाँ पे जो था अथॉरिटीज़ वगैरह जो एडमिनिस्ट्रेशन थी वो ऐसे वे में एक्ट किए जिन्होंने जो जस्टिस वाला सिस्टम था जो पीड़िता के लिए उसको उन्होंने हैम्पर किया। तो वैसी सिचुएशन में अगर मान लो आप जैसे एक्सीडेंट वगैरह हुआ उसके अंदर बोला गया जो गार्ड वगैरह थे उनको गाड़ी के अंदर नहीं लेके गए, तो वैसी सिचुएशन में आपको उस सिचुएशन में अगर पता लग जाता है, आपके सुपीरियर के द्वारा बोला जाता है कि आप उनको छोड़ के आ जाओ, उनकी प्रोटेक्शन वगैरह छोड़ दो, आपको पता है कि कुछ गलत होने वाला है, लेकिन सीनियर ने आपके ऑर्डर दिया। अब सीनियर का जो ऑर्डर है वो law के अनुसार आपको फॉलो करना चाहिए हर सिचुएशन में, लेकिन आपकी कॉन्साइंस आपको बोल रही है वो गलत है, तो आप उसके खिलाफ आवाज़ उठा सकते हो अपनी हायर अथॉरिटी में, या आप जो भी जिस भी तरीके से प्रोटेस्ट कर सकते हो वो उस तरीके से प्रोटेस्ट करना, और हो सके तो अपनी जॉब भी छोड़, अगर इतनी लेवल आ जाती है तो वो भी छोड़ सको। तो वो आती है हमारी कॉन्साइंस वाली लेवल। तो आपने डिसीजन कौन सा फॉलो करना है, लॉज वगैरह के अगर आपने जो नॉर्मल जर्नल नॉर्म वगैरह हैं उनसे हट के भी अगर काम करना पड़ता है तो वो भी ब्यूरोक्रेट को कई बार करना पड़ता है। सिटीज़न लेवल के ऊपर अगर कॉन्साइंस है तो पूरी सोसाइटी हेल्दी होगी, वो जो है सोसाइटी को क्लीन रखने में हेल्प करेंगे, इलेक्शन के अंदर में वो अच्छे कैंडिडेट को चूज़ करेंगे। अनडेमोक्रेटिक यहाँ पे मतलब डिसेंट वगैरह प्रकट करना, जैसे किसी बात के खिलाफ में विरोध वगैरह प्रकट करना है आपका, अगर कॉन्साइंस अच्छी है तो अगर कोई गलत कर रहा है तो आप उसके खिलाफ में जाके धरना वगैरह दोगे, कोई करप्शन कर रहा है, आप एक सोसाइटी की कॉन्साइंस जब जाग जाएगी तो पूरी सोसाइटी मिलके किसी भी सिस्टम को चेंज कर सकती हैं। तो यहाँ पे हमारे पास में ये टॉपिक खत्म हुआ। यहाँ पे एक स्लाइड बच गई, इसको देख लेते हैं। अब चॉइस अगर आपको बनानी पड़े law और कॉन्साइंस के बीच में तो क्या करोगे? चॉइस इन दोनों के बीच में काफ़ी डिफिकल्ट टास्क है, लेकिन जैसा मैंने बोला कॉन्साइंस इसमें बेसिक आपका टेनेंट बनता है, कॉन्साइंस आपकी होनी चाहिए, law वगैरह बनाए जा सकते हैं बाद में, बट अब आप हर पर्सन को नहीं बोल सकते कि आप अपनी कॉन्साइंस को जगाओ। वैसे अगर आप चलोगे तो उस उसी लिहाज से हमारी सोसाइटी स्टेबल नहीं होगी। इसीलिए एक ब्रॉड ओवरव्यू आपको देना पड़ता है, लॉज वगैरह सोसाइटी में बनाने पड़ते हैं आपका जर्नल बिहेवियर लोगों का एक कंट्रोल लेवल पे लाने के लिए। उसके बाद में एजुकेशन के थ्रू हमें उनमें कॉन्साइंस को डेवलप करना चाहिए। तो ये आपका आंसर होना चाहिए उस टाइम। तो यहाँ पे क्या बोला गया, जब लॉज और इनके बीच में कन्फ्लिक्ट आता है तो law को जनरली प्रेफर किया जाता है, बिकॉज आपकी कॉन्साइंस अपने तरीके से हो सकती है, आप किसी भी तरीके से पर्सन की इनर वॉइस जैसा मैंने बोला है नॉलेज के हिसाब से होगी, तो नॉलेज किसी भी टाइप की उसकी हो सकती है। लॉज वगैरह जर्नल जो बिलीफ सिस्टम होता है सोसाइटी का, जो उसमें लेटेस्ट ट्रेंड होते हैं, मॉडर्न जो ट्रेंड वगैरह होते हैं, उन सबको मिलके बनाया जाता है। कॉन्साइंस आपकी इंडिविजुअल हो सकती है, एक चीज़ को जो आप प्रेफर करोगे दूसरा प्रेफर नहीं कर सकता। तो जब law और इन दोनों के कॉन्साइंस में कन्फ्लिक्ट होगा तो law मोस्टली प्रिवेल करेगा, लेकिन हमें कॉन्साइंस का भी सहारा लेना चाहिए। इंडिविजुअल के लिए कॉन्साइंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है उसके मेंटल पीस को मेंटेन करने के लिए, तो हमें इंडिविजुअल में एजुकेशन के थ्रू डेवलप करने की कोशिश करनी चाहिए कॉन्साइंस को। तो यहाँ पे हमारा टॉपिक खत्म होता है, हम मिलेंगे करंट अफेयर वाली वीडियो के अंदर में। Thank you.